धर्म प्रिमी सजनों तथा विश्वासियों को ये पता चल गया है कि हमारे पुरोसी मुल्क पाकिस्तान जो इसलामी राष्ट है और उसी इसलामी राष्ट में अभी अभी एक दर्द नाक और शर्म नाक भी घटना घटी है वो घटना ये है कि एक आठ वर्ष के लड़की के साथ किसी ने जिना किया, रेप किया, वैविचार किया और उस लड़की को मार भी डाला तो पाकिस्तान एक इसलामी राष्ट होने के कारण, पुरानी हकूमत होने के कारण, पुरान में अल्ला ने क्या हुक्म दिया है ऐसे जिनाकारों के लिए, ऐसे जिनाकार मर्द और और अवरत के लिए, आईए जब थुड़ा सा, उसी पुरान के है, सूरा नंबर 24, सूरा का नाम है अन्नूर, आयत नंबर 2, 3, 4, 5 को थोड़ा देखते हैं कि आल्ला ने क्या जिक्र फरमाया है ऐसे लोगों के लिए, यहां आया है आयत नंबर 2 में, वला ताखुदुकुम बिहिमा राफतुम फी दीनि ल्लाहि इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल्योमि आखिर वल्यशहदु अजाबहुमा तौाइफतिम मिनल्मूमिन। यह मौरुना फारुख खान ने हिंदी में अनुबाद लिखा है कि जिना करने वाली और जिना करने वाले मर्द इन दोनों में से हर एक को सौ सौ कोड़े मारूं। और अगर तुम खुदा और रोज आखिरत पर एमान रखती हो तुद पध्यान देना। यहां शब्दा इन कुन तुमिनून बिल्लाहि अगर तुम एमान रखती हो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर तो उनको ये सदा मिलनी चाहिए। तो हुक्म खुदा का नाफिद करने में तुमको उनकी बारे में किसी तरह की लिहाद नहीं होनी चाहिए। और उन्हें सदा के वक्त मौमिन की एक जमाद भी मौजूद रहनी चाहिए। यानि मौमिन की जमाद वहाँ पर गैर मौमिनों की जमाद एक वहाँ पर मुकर्रर रहे। यानि अनेक संख्या में लोग वहाँ रहे और सब के सामने में उनको जिरा करने वाली को ये सदा दी जाए। आयत नमत 3 में आया है अज्जानी ला यनकिहू इल्ला जानिया और मुश्रिकिम। वा खुर्रिमा दालिक अलल्मूमिन। जिना करने वाला मर्द तो जिना करने वाली ओरत या मुश्रिकिन से निकाह करेगा। और जिना करने वाली औरत भी बस जिना करने वाली हो मर्द या मुश्रिक में से निकात करोगी और सचे इमान दर पर तो इस पर किसम की तालुक हराम है यानि मुश्रिक महिलाओं से जिना करना या उनसे तालुक बनाना गत्य हराम है आगे आयत नंब चार में अल्ला ने जिकर फर्माया जो लोग पाक दामन अवरतों पर जिना का तोहमत लगाएंगे फिर उनमें दावे पर चार गवाहूं पेश न करो तो उन्हें असी कोड़े मारे जाएं और फिर आइंदा कभी उनके ये गवाही कुबोल न की जाएं ये लोग वो बदकार हैं वो लोग खुद बदकार हैं आगे आयत नमर पांच में अल्ला ने जिकर फर्माया इल्ल्लदीन ताबू मिन बाद दालिका वास लहू फाइनल्ला गफूर रहीम मगर हाँ जिन लोगों ने उसके बाद तौबा कर ली और अपने इस लाह की तो बेशक खुदा बड़ा बक्षने वाला मेरमान हैं आयत नमर चे को देखें वल्लदीन यर्मून अजवाजहूम वलम यकुल लहूम शुहदाओ इल्ला अन्फसहूम इल्ला अन्फसहूम फशहादतु अहदिहिम अर्बाव शहादतिं बिल्लाह इन्नकू लमन अस्वादिकीन और जो लोग अपनी बीबियों पर तौमत लगाते हैं देखें अपनी बीबियों पर जो तौमत लगाते हैं और उसके सुबूत में अपने सिवा कोई और गवाव उनको नहीं मिलता है तो वो बेशक जरूर सच्चा माना जाएगा और इसका शान नुजूल क्या है तो इसलाम जगत वाले जानते हैं भली बाती कि एक बार की घटना है जब काफिला में लोग जा रहे थे किसी एक की पत्नी रफाहाजत के लिए वो जंगल में गई कि एक आदमी नियुक था कोई सामान गिर जाने पर काफिला में से उसे उठा कर लिया आए सामान तो नहीं मिला उस आदमी को वो महिला जो रफाहाजत करने के लिए गई थी जंगल में वो निकल के आई उस बेचारे ने अपने सवारी में बठा कर काफिला तक पहुचा है लेकिन उसके जो खामिन थे उसके जो शोहर थे वो भी शक करने लगे उनके चरितर पर तो अल्ला ने ये आयत नाजिल फर्मा दिया है ये मैं जाकिन नाइक को भी लिखा हूँ अपने पुस्तक में भी मैं लिखा हूँ मस्जिद सेयर श्याला की और वाली पुस्तक में भी ये पा जाएंगे पेज नमा 24 में तो मैंने निवेदन किया कि ये जो कुछ भी हुआ है ये बिलकुल शर्मनाक वाली बात है तो ये 8 साल की बच्ची से इन्होंने रेप किया जिना किया ये बड़ा गलत किया है क्योंकि इसलाम में लड़कियों को बालीगा माना जाता है 9 साल में किसी बैक्ती ने 6 साल की अबोध बालीगा में 52 वर्ष की आयू में अबोध बालीगा से जो बालीगा 6 वर्ष की थी 52 वाला बैक्ती ने उस अबोध बालीगा से निका किया तीन वर्ष उसे अपने मां के घर रखा और जब वह बालिका नौ वर्ष की हुई तो नौ वर्ष में वह सुस्राल आई बावन और तिन पच्पन वर्ष वाले उनके साथ हम बिस्तर किया मुबाशिरत की तो यह इसलाम में जाइज है इसलिए नौ साल की लड़कियों को बालिगा माना जाता इसलाम में अभी पिछले दिन आप लोगों ने देखा होगा जो यहिया सवीर नाम का एक वैक्ती आया था अरव से और हैरवाद से हैदरबाद में आकर वो 11 साल की आमिना को शादी करके ले जा रहा था दिल्ली के ये एरपोर्ट में उसको पकड़ा गया था उसका जो वकिल था वो यही हवाला दे रहा था कि हमारे यहां पर ते इसलाम में 9 साल की लड़कियों को बालिगा माना जाता है आमिना तो 11 साल की है लहाद है इसको बालिगा माना जाए जिन कितना वए दुर्भाग है जो वाकिल गवाई दे रWe bölड़ी भारत का है है तो मसिलमा लेकिन विए इस्लामिक खानून बता रहा है और लॉा उनोंने किया है जो एर्रिवी किया है वो भारती सम्मिदान के अनुसार किया है भारती ये खानून वबस्ता के अंसार किया है और कानून बता रहा है अरब का ये जो चल रहा है सब कुल मिला करके भारतवर्ष के अंदर में बरतमासमा में ये बड़ा ही शर्मनाट आमानिविय तरीका चल रहा है मदसा को ले करके भी जो भी बात चल रहा है वो भी ठीक इसी तरीके का है मदसा में ना तो भूगोल की पड़ाई है ना परकिती परिचे की पड़ाई है ना इतिहास की पड़ाई है ना गनित की पड़ाई है ना विग्यान की पड़ाई है वहाँ केवल और केवल अरव और अरव देश अरवी अल्लाओ और अरवी पैगंबर अरवी जुबान अरवी भाशा और इसलाम कि जतने भी आदम से ले करके महाम्मत तक एक लाप या दो लाप चुबे सदा पैगंबर हुए है जिनका नाम सामने आता है अद्पी सबका नाम नहीं आया है ना कुरान में ना अदीछ में कहीं पर भी किसी किताब में भी एक लाख या दो लाख चुबीस अदार पूरा पेगंबरों का नाम नहीं है, चुनिल्ला पुछा आया है तो मेरा कहने का मतलब है कि मदसा में यही सब पढ़ाई जाती है बच्चे की दिल और दिमाग में किवल आरव का नक्षा ही भरा जाता है मैं अपने पुस्तक में भी यह सारा लिखा हूँ तो आरव का नक्षा जब बच्चे की दिल और दिमाग में आप भरेंगे और वहां से पढ़ने के बाद जब वो आ करके काम करेंगे धरती पर तो आरब के नक्षे का अनुसार काम करेंगे या भारत के नक्षे का अनुसार काम करेंगे इसलिए ये बिलम मना है वाकी में सही क्या है और गलत क्या है इस पर निरनलही नहीं लिया जा रहा है और विशेश करके तो मैं इसलाम के लिए यही बताऊंगा कि इसलाम के मानने वाले लोग भारत का कोई तहवार को नहीं मनाते मैं इससे पहले भी बोल चुका हूँ सारा अरबियन कल्चर, अरबियन तहवार, अरबी चांज, अरबी परंपरा, अरबी नाम यह सारा जीते जी सारा काम यही हो रहा है इसलिए इनके जर्म लेते ही इनके कान में अरबी जुबान में ही आज़ान सुनाया जाता है माय कान में तक भी सुनाई जाती है मरने के बाद भी वहाँ अरबी में ही सवाल जबाब किया जाता है ये सब बातें जो इसलाम में है वो केवल और केवल इसलाम देश वालों के लिए ही होना चाहिए इसलाम वालों के लिए है अगर तो भारत देश में उनका क्या काम है भारत देश में ऐसे नियमों को अमल करना या अमल पे लाना ये क्यों उचित है मन चाहे सडक रोक करके नमाज पढ़ रहे है मन चाहे बंदे मातरम का नारा लगाने में उताही कर रहे है बंदे मातरम बोलना नहीं चाहते और भारतमा की जय बोलना भी नहीं चाहते तो इस देश में क्या है कोई जिस देश में लोग रहते हैं उस देश का सम्मिदान अनुसार ही तो चलना पड़ेगा उस देश के आनियम कानुन अनुसार ही तो चलना पड़ेगा उस देश के आईन को भी तो मानना पड़ेगा उस देश के सुप्रीम कोट को भी तो मानना पड़ेगा अब सुप्रिम कोट के भी अवहिलना हो रही है तीन तला को ले करके कितना चीचा लेदर हुआ है वो सब दुनिया वालों के सामने है इसलिए मैं केवल दो टुक में ये कहना हुची समझा कि पाकिस्तान में जो शर्मसार अभी हुआ है मानवता को समसार किया गया है पाकिस्तान कुरानी हुकुमत वहाँ पर है इसलामी कंट्री होने के कारण तो कुरान में अल्ला ने जिना करने वालों के लिए जो आदेश दिया है अब पाकिस्तान के हुकम इमरान उस पर अमल करते हैं या नहीं दुनिया के लोग जरा उसे देखते रहें धन्वाद